हेलो बच्चों, आप सबका स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज की वीडियो में हम कवर अप करेंगे class 10 maths Standard का CBSE sample paper 2023 और आज हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे इस पेपर का सेक्शन डी। अगर आपने इस सैम्पल पेपर के अभी तक section A B C D की वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं। तो स्टार्ट करेंगे सेक्शन डी का question number 32। A motor boat whose speed is 18 kilometre per hour in still water take 1 hour more to go 24 kilometer upstream than to return the downstream to the same spot. Find the speed of the stream. Question को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम का कंसेप्ट सिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप फिगर में देख रहे हो, सपोज ये आपकी बोट है और आप इसको इस डायरेक्शन में चला रहे हो और जो स्पीड ऑफ स्ट्रीम है, जो आपका पानी की रफ्तार है, वो भी आपकी क्या है, राइट हैंड साइड है। जब आप डाउन स्ट्रीम चला रहे होगे तो आपकी डायरेक्शन ऑफ द बोट और स्पीड ऑफ द स्ट्रीम की डायरेक्शन क्या होगी, सेम होगी। तो मतलब रफ्तार आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो डाउन स्ट्रीम में आपका क्या होगा, दोनों स्पीड को आप क्या करोगे, ऐड ऑन करोगे, तभी आपका क्या होगा, टोटल स्पीड आपकी निकलेगी। तो u plus we. Upstream में क्या होता है, जिस डायरेक्शन में आप बोट चला रहे हो उसकी डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट होगी स्पीड ऑफ द स्ट्रीम से। जैसे सपोज आप लेफ्ट हैंड डायरेक्शन में आप चला रहे हो और आपकी स्पीड जो पानी की रफ्तार है, जो स्पीड ऑफ द स्ट्रीम है, वो क्या है, हमारी राइट हैंड साइड है। तो मतलब वो दोनों आपस में अपोज करेंगे तो आपको ज़्यादा आपको क्या लगाना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा। बस जो टोटल स्पीड आएगी वो क्या होगी, डिफरेंस आएगी, because आप चल रहे हो इस डायरेक्शन में और आपका पानी की रफ्तार इस डायरेक्शन में, तो मतलब जो आपकी रफ्तार जो टोटल होगी वो दोनों का डिफरेंस होगा। तो अपस्ट्रीम में क्या होगा हमारा, you minus we होगा। यू हमारी होगी हमारी speed of the boat minus speed of the stream. V हमारा यहाँ पर है स्पीड ऑफ द स्ट्रीम और यू हमारा होगा स्पीड ऑफ द बोट। तो ये आपको कंसेप्ट हमेशा हमें आपको पता होना चाहिए कि डाउन स्ट्रीम में हम क्या करते हैं और अपस्ट्रीम में हम क्या करते हैं। अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 32 में यहाँ पर आपको स्पीड ऑफ द बोट दे रखी है 18 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पर आप लिखोगे speed of the boat in still water, वो आपको दे रखी है 18 किलोमीटर पर आवर। यहाँ पर आपको कैलकुलेट करनी थी स्पीड ऑफ द स्ट्रीम, तो यहाँ पर हम लेट करेंगे एक्स किलोमीटर पर आवर। तो let the speed of the stream be x kilometre per hour. तो ये आपकी स्पीड ऑफ द स्ट्रीम है, ये आपकी speed of the boat in still water है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्पीड ऑफ डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर आपका बनेगा स्पीड ऑफ बोट अपस्ट्रीम, तो ये आपका बनेगा 18 minus x kilometre per hour, और स्पीड ऑफ बोट डाउन स्ट्रीम ये आपका बनेगा 18 plus x kilometre per hour. अब यहाँ पर आपको टोटल डिस्टेंस कितना कवर करना है, 24 किलोमीटर।
और अगर हम क्वेश्चन को दोबारा पढ़े तो यहाँ पर आपको क्या कह रहा है कि a motor boat whose speed is 18 kilometre per hour in still water take 1 hour more to go 24 kilometre upstream than to return the downstream to the same boat. मतलब यहाँ पर आप लिखोगे time covered by upstream is 1 hour more than time covered by downstream. अब यहाँ पर टाइम की बात आ गई, बट टाइम हमें नहीं गिवन, तो हम टाइम को इन टर्म ऑफ डिस्टेंस और स्पीड के फॉर्म में लिख सकते हैं। आपको पता है कि स्पीड is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो अगर हमें टाइम की वैल्यू निकालें तो क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होगा। अब अपस्ट्रीम का डिस्टेंस कितना है, हमें कितना डिस्टेंस कवर करना है, 24। तो यहाँ पर आप लिखोगे 24 अपॉन इसकी स्पीड कितनी है हमारी, 18 minus x is equal to 1 hour plus time covered by downstream, same distance cover करना है और इसकी स्पीड कितनी है, 18 प्लस एक्स। तो ये बन गई हमारी कंडीशन। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको मूव करेंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो आपका बनेगा 24 upon 18 minus x minus of 24 upon 18 plus x is equal to 1। इन दोनों का एलसीएम लिया, 24 आपने कॉमन लिया, तो अंदर आपको बचा 18 plus x minus 18 plus x whole divided by 18 का स्क्वायर माइनस ऑफ एक्स का स्क्वायर, because यहाँ पर हमारा पैटर्न बन गया a minus b a plus b. 24 as it is, 18 से 18 कैंसिल आउट, तो यहाँ पर आपको बना टू एक्स, 18 का स्क्वायर कितना होगा, 324 minus of x square is equal to 1। 24 to जो आपका बनेगा 48 एक्स is equal to, ये चीज़ यहाँ डिवाइड है, वहाँ जाके मल्टीप्लाई, तो minus of x square plus 324, इन दोनों को मूव करेंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो आपका बनेगा x square plus 48 x minus of 324 बराबर है 0। तो ये आपकी बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब हम इसको सॉल्व करेंगे by using middle split term. यहाँ पर आपको 324 बनाना है with the help of 48। तो सबसे पहले हम फैक्टर्स निकालेंगे 324 के। टू वन जा टू, सिक्स जा टू जा एटी वन, थ्री ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा थ्री थ्री जा थ्री वन जा। यहाँ पर आपको 48 बनाना है with the help of this. Three three जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर और थ्री टू जा सिक्स, तो 54 और 6 हमारा पैटर्न बन रहा है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं x square plus fifty four x minus of six x minus three twenty four बराबर है 0। तो एक्स कॉमन आया तो अंदर आपका क्या बचा, x plus fifty four minus six common आया तो अंदर क्या बचा, एक्स प्लस फिफ्टी फोर बराबर है 0। आइदर एक्स हमारा 6 हो सकता है और एक्स हमारा माइनस फिफ्टी फोर हो सकता है, बट नेगेटिव हमारी स्पीड नहीं हो सकती, तो जिस करके हमारा एक्स कितना आ गया, 6 आ गया। तो यहाँ पर आप लिखोगे therefore speed of the stream is equal to six kilometre per hour. तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 32 का और पार्ट देखिए। Two water tap together can fill a tank in nine three by eight hours. The tap of larger diameter take 10 hour less than the smaller one to fill the tank separately. Find the time in which each tap can separately fill the tank. यहाँ पर आपको दो टैप दे रखे हैं, एक का डायमीटर छोटा है और एक का डायमीटर बड़ा है, मतलब एक लार्जर टैप है और एक आपका स्मॉलर टैप है। ये दोनों टैप अगर अपना ओपन करते हैं तो वो पूरे टैंक को फिलअप कर रहे हैं nine three by eight hours में, और जो टैप ऑफ लार्जर डायमीटर है वो 10 घंटे कम लगा रहा है अगर वो सेपरेटली फिल करेगा टैंक को। स्मॉलर वन 10 घंटे ज़्यादा लगा रहा है और लार्जर वन 10 घंटे कम लगा रहा है। तो वो कह रहा है कि अगर मैं सेपरेटली अगर मैं टाइम निकालूं कि इस टैंक को फिलअप करने में अलग-अलग कितना समय लगेगा दोनों को सेपरेटली, तो वो आपको कैलकुलेट यहाँ पर करना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, लेट करेंगे। तो let the time taken by the smaller pipe to fill the tank is x hour. तो मतलब उसे एक्स आवर लग रहे हैं उस टैंक को फिलअप करने के लिए। और जो टाइम टेकन लग रहा है लार्जर पाइप, तो आपने क्वेश्चन में देखा कि उसको 10 घंटे कम लग रहे हैं, तो अगर स्मॉलर को एक्स आवर्स लग रहे हैं तो लार्जर को 10 घंटे उसमें से कम लगेंगे, तो उसको एक्स माइनस टेन आवर्स लग रहे हैं। अगर एक पूरे टैंक को फिलअप करने के लिए एक्स आवर लग रहे हैं तो एक घंटे में वो कितना कंप्लीट करेगा, तो वन बाई एक्स आवर्स करेगा, क्योंकि part of the tank fill by smaller pipe in 1 hour is one by x. जैसे सपोज मान लो एक आपके पास एक टैंक है, इसको फिलअप करने में कितने घंटे लग रहे हैं, 3 आवर्स लग रहे हैं। एक घंटे में कितना फिलअप करेगा, इस पूरे टैंक का 1/3 फिलअप कर देगा, because अगर इस पूरे टैंक को फिलअप करने में 3 घंटे लग रहे हैं तो एक घंटे में उसने कितना फिलअप किया, इसका 1/3 फिलअप किया, तभी तो टोटल 3 घंटे लगे। तो ऐसे ही अगर स्मॉलर पाइप को पूरे टैंक को फिलअप करने में एक्स आवर्स लग रहे हैं तो वो एक घंटे में कितना फिलअप करेगा, वन बाई एक्स टर्म उसका टैंक का फिलअप कर देगा। ऐसे ही अगर लार्जर पाइप को एक्स माइनस टेन आवर्स लग रहे हैं तो 1 आवर में वो कितना फिलअप करेगा, वन बाई एक्स माइनस टेन। तो ये तो हो गया हमारे 1 आवर्स की कंडीशन इन स्मॉलर पाइप और लार्जर पाइप। अब यहाँ पर आपको गिवन है कि अगर दोनों टैंक फिलअप हो रहे हैं in nine three by eight hours में, तो मतलब अगर ये मिक्स फ्रैक्शन है तो आपका क्या बन गया, seventy five upon eight hours by the both pipe fill up together. और अगर मैं इसका 1 आवर्स में देखूँ तो कितना फिलअप करेगा, एट बाई सेवेंटी फाइव करेगा, because इसका रेसिप्रोकल कर देंगे। अब दोनों टैंक को फिलअप करने में कितना समय लग रहा है, eight by seventy five in 1 hours. 1 hours का हमने यहाँ पर निकाला स्मॉलर का वन बाई एक्स और लार्जर का हमने निकाला one by x minus ten, तो मतलब दोनों का मिलाकर वो कितना करेगा, eight by seventy five term आपकी क्या कर देगा, पाइप को फिलअप कर देगा, टैंक को फिलअप कर देगा। अब यहाँ पर आपको एक्स कैलकुलेट करना है, तो हम इन दोनों टर्म को कैसे सॉल्व करेंगे, बाय टेकिंग एलसीएम। तो आपका बनेगा x multiply by x minus ten, x minus ten plus x बराबर है eight upon seventy five. X plus x two x हो गया, two x minus ten upon x into x minus ten is equal to eight upon seventy five.
इन दोनों में टू कॉमन आ रहा है तो अंदर आपको बचेगा x minus five upon x into x minus ten is equal to eight upon seventy five. Equation को छोटा करने के लिए इसने इसको कैंसिल आउट किया। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो seventy five times x minus five is equal to four x into x minus ten. अब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो seventy five into x seventy five x minus seventy five multiply by five is equal to four x square minus forty x. Seventy five as it is, five five से twenty five, five seven से thirty five, thirty seven is equal to four x square minus of forty x. इन दोनों टर्म को मूव करेंगे राइट हैंड साइड तो आपको बनेगा four x square minus forty x minus of seventy five x plus three seventy five is equal to zero. Four x square minus minus plus, तो ये आपका बन गया one one five x plus three seventy five is equal to zero. अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, by using middle split term इसको फैक्टराइज करेंगे। तो सबसे पहले थ्री सेवेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई किया, फोर फाइव से ट्वेंटी, ट्वेंटी एट थर्टी, फोर से ट्वेल्व, फिफ्टीन। तो यहाँ पर आपको फिफ्टीन हंड्रेड बनाना है with the help of hundred and fifteen. तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो सौ इंटू पंद्रह करोगे तो पंद्रह सौ, और अगर इन दोनों को ऐड कर दोगे तो हमारा बन जाएगा वन वन फाइव। तो यहाँ पर आपके फैक्टर्स बन गए four x square minus of hundred x minus fifteen x plus three seventy five equal to zero. इन दोनों में आपका फोर एक्स कॉमन आ रहा है तो अंदर बचा आपका एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर आपका फिफ्टीन कॉमन आ रहा है तो अंदर आपका बचा एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव बराबर है जीरो। तो फोर एक्स माइनस फिफ्टीन और एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव बराबर है जीरो। तो एक एक्स आ गया आपका फिफ्टीन बाई फोर और एक एक्स आ गया आपका ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों वैल्यू को हम पुटअप करेंगे तो यहाँ पर आपका स्मॉलर टैप का टाइम कितना आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव आवर्स और लार्जर टैप का टाइम आ गया आपका एक्स माइनस टेन मतलब ट्वेंटी फाइव माइनस टेन मतलब फिफ्टीन आवर्स। ये तो हो गया तब पॉसिबल जब हमारा एक्स वैल्यू ट्वेंटी फाइव है। अगर मैं फिफ्टीन बाई फोर लेते हैं तो अगर मैं इसको उसमें से माइनस करूँगा तो मेरा टर्म क्या हो जाएगी, नेगेटिव आ जाएगी। तो जिस करके इसको हम यूज़ नहीं करेंगे और हमारा आंसर क्या आएगा सिर्फ एक्स ट्वेंटी फाइव। दोबारा बता देता हूँ कि हमने इसको क्यों इग्नोर किया, because अगर आप इसको एक्स माइनस टेन करोगे तो ये आपकी नेगेटिव वैल्यू देगा और नेगेटिव में कभी टाइम नहीं होता। तो जिस करके हम सिर्फ एक्स की वैल्यू को ट्वेंटी फाइव कंसिडर करेंगे, जिसके बिहाफ में हम लार्जर टैप का टाइम निकाल लेंगे और स्मॉलर टैप का आपका निकल गया ट्वेंटी फाइव आवर्स और लार्जर टैप का टाइम कितना आ गया पंद्रह, जिससे वो सेपरेटली फिल करेगा टैंक को। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का solution. Question number thirty three, state and prove BPD theorem. इस थ्योरम को मैंने ऑलरेडी प्रूव किया हुआ है, तो अगर आपने अभी तक इसका प्रूफ और नहीं सीखा है और ये थ्योरम क्या कहती है तो इस वीडियो का लिंक आप डिस्क्रिप्शन से ले सकते हो, जिसमें आपको पूरा आपको इजी एक्सप्लेनेशन से समझाया गया है कि बीपीडी थ्योरम क्या होती है और इसको हम कैसे प्रूव करते हैं। तो पूरा स्टेप आप ध्यान से समझ सकते हो इस वीडियो में। तो इसका बी पार्ट हम सॉल्व करेंगे। In the given figure angle C E F, angle C E F is बराबर है सी एफ ई के।
F is a mid point of C D, prove that A B upon B D बराबर है A E upon F D. तो ये आपको प्रूव करना है। अगर हम क्वेश्चन में देखें तो यहाँ पर आपको एक फिगर गिवन है जिसमें आपको गिवन है एंगल सी ई एफ बराबर है सी एफ ई के, ये दोनों एंगल्स आपके बराबर हैं और F is a mid point of D C. यहाँ पर आपको प्रूव करना है कि A B upon B D बराबर है A E upon F D के, मतलब जी ई को आपको प्रूव करना पड़ेगा एफ डी के बराबर, तभी हम जी ई की जगह रिप्लेस कर देंगे एफ डी को। तो यहाँ पर आपको सिर्फ F is a mid point दे रखा है, तो मैंने क्या किया, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन करी, बी के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर दी D G from point D से। अब ये कंस्ट्रक्शन क्यों करी, because आपको पता है कि जब दो लाइन्स अगर पैरेलल होंगे एक ट्रायंगल में तो हम बीपीटी थ्योरम लगा सकते हैं और दो साइज आपकी क्या हो जाएंगी, प्रोपोर्शन हो जाएंगी। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो, D G parallel B, D G parallel B E by construction, और ये कौन सी ट्रायंगल बन रही है, इन ट्रायंगल ए बी ई। तो by BPD theorem A B upon B D बराबर हो गया ए ई अपॉन जी ई के, क्योंकि आपको पता है कि साइज क्या हो जाएंगी, प्रोपोर्शन हो जाएंगी। तो A B upon B D बराबर हो गया ए ई अपॉन जी ई के। तो ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर वन। यहाँ पर आपको बोला गया है कि F is the mid point of D C, तो मतलब डी एफ किसके बराबर होगा, एफ सी के बराबर होगा। इसको मार्क कर ली इक्वेशन नंबर टू। और यहाँ पर आपको गिवन है एंगल सी एफ ई बराबर है एंगल सी ई एफ के, और अगर आपके अपोजिट एंगल्स बराबर है तो उसके अपोजिट साइज भी क्या होंगी, बराबर होंगी। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो सी एफ बराबर है सी ई के, side opposite to equal angle of triangle are equal. तो ये आपने एक और रिलेशन फाइंड आउट कर लिया। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो ये कि आपका ट्रायंगल बन रहा है, अगर पूरी साइज पैरेलल हो सकती है तो छोटी भी साइज पैरेलल हो सकती है। तो हम इन ट्रायंगल को कवर अप करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखोगे in triangle C D G by BPD theorem D F किसके बराबर आ गया, एफ सी के, और जी ई किसके बराबर आ गया, ई सी के। बट डी एफ और एफ सी क्या है हमारे मिड पॉइंट है, डी एफ और एफ सी क्या है बराबर है, तो ये दोनों की जगह मैं वन लिख सकता हूँ because ये दोनों के आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो अभी हमने इन ट्रायंगल डी सी जी से रिलेशन एक फाइंड आउट किया बाय यूजिंग बीपीटी थ्योरम कि डी एफ बराबर हो गया एफ सी के और जी बराबर हो गया ई सी के। But from first D F किसके बराबर था, एफ सी के, because F is a mid point. तो इसको हम यहाँ पर रिप्लेस करेंगे तो वन is equal to किसके बराबर आ गया, जी बाई ई सी के। तो मतलब जी ई किसके बराबर आ गया, सी ई के बराबर आ गया। अब जी ई बराबर हो गया सी ई के और सी ई किसके बराबर है, सी एफ के। तो from A and B relation, ये हमारा बी रिलेशन है, और अभी हमने पहले यहाँ पर निकाला था कि जब हमारे एंगल्स बराबर होंगे तो उसके अपोजिट साइड भी बराबर होंगी, तो ये हमारा क्या है, ए रिलेशन। और अगर हम ए और बी को रिलेशन को देखें कि सी एफ बराबर है सी ई के और जी ई बराबर है सी ई के, तो जी ई किसके बराबर हो जाएगा, सी एफ के बराबर हो जाएगा। तो ये हमारा एक और रिलेशन क्रिएट हो गया। बट सी एफ किसके बराबर है, एफ डी के, because F is a mid point. But F C किसके बराबर है, डी एफ के। तो यहाँ पर मैं सी एफ की जगह डी एफ रिप्लेस कर सकता हूँ, तो जी ई किसके बराबर आ गया, डी एफ के बराबर आ गया। और यही चीज़ आपको चाहिए थी, because यहाँ पर अगर हम फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन देखें, फर्स्ट इक्वेशन आपको क्या कह रही है कि A B upon B D बराबर है ए ई अपॉन जी ई के, और इस जी ई की जगह मैं डी एफ को रिप्लेस करूँगा, वही चीज़ हमें प्रूव करनी है। तो यहाँ पर आप लिखोगे A B upon B D is equal to A E upon D F, और यही चीज़ आपको प्रूव करनी थी। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का solution. Question number 34, water is flowing at a rate of 15 kilometre per hour through a pipe of diameter 14 centimetre into a cuboidal pond which is 50 meter long and 44 meter wide. In what time will the level of the water in pond rise by 21 centimeter? यहाँ पर आपको क्वेश्चन कह रहा है कि एक आपके पास पॉन्ड है जिसकी शेप क्या है, क्यूबॉइडल, और एक पाइप है जिसका डायमीटर कितना दे रखा है, 14 सेंटीमीटर, उसमें से पानी आ रहा है at the rate of 15 kilometre per hour. तो वो कह रहा है कि कितने समय में उस पॉन्ड में जो वाटर का राइज हो जाएगा वो 21 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो वो आपको ड्यूरेशन आपको यहाँ पर फाइंड आउट करनी है, और कितनी रफ्तार से पानी आ रहा है एक घंटे में वो भी यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर सबकी डायमेंशन यहाँ पर मेंशन करी। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो लेंथ ऑफ the pond आपको कितना दे रखा है, 15 metre, width of the pond आपको कितना दे रखा है, 44 मीटर, और कितना आपको पानी राइज करना है वो आपकी हाइट कितनी दे रखी है, 21 सेंटीमीटर। Because यहाँ पर आपका जो पॉन्ड का जो शेप है वो क्या है हमारा, क्यूबॉइडल है, तो यहाँ पर आपको लेंथ, ब्रेथ और हाइट निकालनी पड़ेगी। तो तीनों आपको यहाँ पर गिवन है। तो सबसे पहले हमने क्या निकाला, volume of the water, because ये कौन सी शेप में है, क्यूबॉइडल शेप में। और आपको पता है कि क्यूबॉइड का फॉर्मूला क्या होता है, length into breadth into height. तो यहाँ पर हमने वैल्यू पुटअप करी तो हमारा आंसर कितना आ गया, 462 मीटर क्यूब। ये तो हो गया हमारा क्यूबॉइडल पॉन्ड। अब पानी किस में से आ रहा है, एक सिलेंड्रिकल पाइप में से आ रहा है, तो उसका हम पहले डायमीटर आपको कितना रखा है, 14 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी होगी, हाफ होगी। तो सबसे पहले हमने यूनिट को कन्वर्ट किया मीटर में। अब आपको पता है कि इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना होगा, पाई आर स्क्वायर, because जो आपका रेक्टेंगुलर पाइप है उसका जो अगर मैं इसका फ्रंट पेज देखूं, अगर मैं उसका ओपन टॉप व्यू देखूं तो वो हमारा क्या होगा, सर्कुलर होगा, और सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो ये हमारी वैल्यू कितनी आ गई, 154 अपॉन 10,000। बट उस पाइप में से कितनी रफ्तार से पानी आ रहा है, 15,000 मीटर पर आवर से आ रहा है, मतलब 15 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उस पाइप में से पानी आ रहा है और कहाँ पर जा रहा है, पॉन्ड में जा रहा है। तो यहाँ पर आपने देखा कि the rate at which the water is flowing through the pipe is height is equal to 15 kilometre per hour, because अगर ये आपका पाइप है, अगर यहाँ से आ रहा है तो ये इसकी क्या कहलाएगी, हाइट कहलाएगी, because यहाँ से वो गिर रहा है और यहाँ पर पॉन्ड में जा रहा है, जो हमारा किस शेप में है, क्यूबॉइडल शेप में, तो यहाँ पर आपको हाइट कितने है 1500, तो यहाँ पर आपकी हाइट कितनी बन गई 15,000 मीटर पर आवर। तो volume water flowing in 1 hour कितना होगा, area into height, because area of cross section आपका पाइप का ऑलरेडी आप निकाल चुके हो। इसको अगर हम हाइट से निकालेंगे तो टोटल वॉल्यूम आ जाएगा आपका पाइप का, because pipe आपका शेप किस शेप में है, सिलेंड्रिकल शेप में है। हाइट आपकी कौन सी होगी, जिस फ्लो में वो फ्लो कर रहा है तो वही आपकी हाइट मानी जाएगी, क्योंकि वो डिस्टेंस कवर हो रहा है। तो 154 अपॉन 10,000 इंटू 15,000, तो जीरो से जीरो सारे कैंसिल आउट, तो यहाँ पर आपका कितना आ गया 231 मीटर क्यूब। बट यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है कि कितने समय में वो टैंक फिलअप हो जाएगा। तो किसमें से पानी आ रहा है, पानी आ रहा है आपका सिलेंड्रिकल टैंक पाइप में से, और किस में जा रहा है, पोन में जा रहा है। तो जिसमें से आ रहा है तो उसको हमेशा इसमें डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर आप लिखोगे वॉल्यूम ऑफ the pond जो आपका क्यूबॉइडल शेप है upon volume water flowing in 1 hour, तो आपका कितना आ गया 2 आवर्स, मतलब 2 घंटे में आपका पूरा क्यूबॉइडल पॉन्ड आपका फिलअप हो जाएगा अगर उसकी रफ्तार कितनी होगी, 15 किलोमीटर पर आवर होगी। अब क्वेश्चन कह रहा है कि अगर मैं 21 सेंटीमीटर की जो हाइट आपने राइज करी 2 आवर्स में, अगर मैं उसे 1 आवर्स में ही कंप्लीट करना चाहूँ तो मेरी रफ्तार कितनी होगी। तो जितनी आपकी रफ्तार थी उसको हम क्या कर देंगे, टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो पहले आपके कितनी थी, 15 किलोमीटर पर आवर। अगर मैं 15 किलोमीटर पर आवर को अगर 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मतलब मैं सेम जो राइज आपको 21 सेंटीमीटर चाहिए था तो वो आपको मिल जाएगा। तो हमने क्या किया यहाँ पर 15,000 को सिर्फ 2 से मल्टीप्लाई किया तो आपका कितना आ गया 30,000, that means 30 kilometre per hour. मतलब एक घंटे में अगर आपको सेम, अ, हाइट को राइज करना है तो आपको कितनी रफ्तार से पानी को फ्लो करना पड़ेगा, 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आपको फ्लो करना पड़ेगा, तभी आप 1 आवर में उतनी राइज कर पाओगे और अटेन कर पाओगे उतनी हाइट को। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 34 का और पार्ट देखिए। A tent is in the shape of cylinder surmounted by conical top. If the height and radius of the cylindrical part are 3 and 14 respectively, and the total height of the tent is 13.5, find the area of the canvas required for making the tent, keeping a provision of 26 meter square of canvas for stitching and wastage, and also find the cost of canvas to be purchased at the rate of rupees 500 per meter square. यहाँ पर आपको एक टेंट दे रखा है जिसमें आपको एक सिलेंडर दे रखा है सरमाउंटेड बाय कॉनिकल टॉप, और total height of the tent आपको गिवन है 13.5 मीटर, और रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल टेंट आपको दे रखी है 14 मीटर, और ये बिल्कुल सरमाउंटेड है तो मतलब दोनों की जो रेडियस होगी सेम होगी, और हाइट ऑफ द सिलेंडर आपको दे रखा है 3 मीटर। तो मतलब अगर मैं कोन की हाइट निकालना चाहूँ तो मैं टोटल टेंट की हाइट में से सिलेंडर की हाइट को क्या करूँगा, माइनस, तभी तो मेरी कॉनिकल पार्ट की हाइट आ जाएगी। आपको बताएगी स्लेंट हाइट क्या होती है, under root of S square plus R square. तो यहाँ पर हमने बाय Putting the value of height and radius, तो मैंने यहाँ पर क्या कर दी, एल की वैल्यू फाइंड आउट कर ली। अब आपको बताया कि इसका टोटल एरिया फाइंड आउट करना है, तो टोटल एरिया मतलब curve surface area of cylinder plus curve surface area of cone. तो इस करके हम इंडिविजुअली दोनों के कर्व सरफेस एरिया को निकालेंगे और दोनों को ऐड ऑन कर देंगे। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या निकाला, C S A of cylinder two pi R H, तो वैल्यू पुटअप करी तो हमारा कितना आ गया 264 मीटर स्क्वायर। Then उसके बाद आप C S A of conical portion निकालोगे pi R L, because L आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं, रेडियस आपको 14 दे रखी है, तो आपका कितना आ गया 7 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, C S A of cylinder plus C S A of cone, तो दोनों को ऐड ऑन किया तो कितना आ गया 1034 मीटर स्क्वायर। तो ये तो हो गया आपका टोटल एरिया। बट उसने बोला कि स्टिचिंग और मार्जिन के लिए उसने 26 मीटर स्क्वायर वेस्टेज करी, तो इसको भी तो इसमें क्या करोगे, ऐड करोगे, क्योंकि उसने बोला कि टोटल एरिया ऑफ कैनवस कितना कपड़ा उसका लगा, तो इस करके टोटल एरिया जो उसने यूज़ किया वो प्लस जितना उसके अंदर स्टिचिंग और वेस्टेज हुई वो भी तो कंसिडर किया जाएगा। तो इस करके area of canvas to be purchase कितना हो गया 1060 मीटर स्क्वायर हो गया। ये कैसे आया, जब मैं 1034 में 26 को क्या करूँगा, ऐड ऑन करूँगा, तभी मेरा टोटल एरिया आ जाएगा। तो ये तो हो गया total area of the canvas. But यहाँ पर आपको cost of area of canvas भी निकालनी है। 1 मीटर स्क्वायर एरिया के लिए वो कितनी कॉस्ट कर रहा है, 500 कॉस्ट कर रहा है, तो मतलब 1060 मीटर स्क्वायर के लिए कितनी कॉस्ट करेगा, तो मैं इसको 500 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आपका कितना आ जाएगा 5,30,000 रुपीज़। मतलब इतनी वो कॉस्ट लेगा जब वो इतना एरिया ऑक्यूपाई करेगा और एक टेंट बनाएगा। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का solution. Question number 35, the median of the following data is 50, find the value of P and Q if the sum of all frequencies 90, also find the mode. यहाँ पर आपको एक टेबल दे रखा है जिसमें आपको मार्क्स ऑब्टेन दे रखे हैं और उसके रिस्पेक्ट में आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे हैं। यहाँ पर आपको मिसिंग वैल्यू फाइंड आउट करनी है पी एंड क्यू की, और यहाँ पर आपको मीडियन गिवन है और आपको फाइंड आउट करना है मोड। तो सबसे पहले हम क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी को फाइंड आउट करेंगे, because आपको पता है कि मीडियन के फॉर्मूले में हमें सी एफ की वैल्यू को पुटअप करना होता है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर आपको इंटरवल के रिस्पेक्ट में आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे हैं, फ्रिक्वेंसी आपको गिवन दे रखी है। तो सबसे पहले आपने करना क्या है, जो आपकी फर्स्ट टर्म है उसको आपने एज it is लिख देना है पी। पी में आपने नेक्स्ट वाली फ्रिक्वेंसी को ऐड ऑन कर देना है 15 प्लस पी। 15 प्लस पी में अगर आप 25 ऐड करोगे तो आपका कितना आएगा 40 प्लस पी। 40 में अगर 20 ऐड करोगे तो 60 प्लस पी। 60 प्लस की में अगर क्यू ऐड करोगे तो 60 प्लस पी प्लस क्यू, तो इसमें ऐड किया तो 68 प्लस पी प्लस क्यू, तो ये आपका क्या बन गया 78 प्लस पी प्लस क्यू। ये तो हो गया आपका टोटल फ्रिक्वेंसी। बट यहाँ पर आपको गिवन है टोटल फ्रिक्वेंसी आपको कितनी गिवन है 90, तो मतलब ये तीनों टर्म इसके बराबर आ सकती है because total sum आपका 90 आ रहा है, बट पी और क्यू हमें नहीं पता अभी कितना है, तो मतलब इन तीनों को हम इसके बराबर रख सकते हैं। तो एक इक्वेशन तो आपकी बन गई P plus Q plus seventy eight is equal to ninety, seventy eight वहाँ जाके माइनस, तो यहाँ पर आपका टर्म बन गया P plus Q is equal to 12। तो ये बन गई हमारी equation number 1 in term of P and Q.
तो ये तो हमने directly sum of the all frequency के रिस्पेक्ट से हमने एक रिलेशन फाइंड आउट कर लिया P plus Q is equal to twelve. But यहाँ पर आपको मीडियन गिवन है फिफ्टी। फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला आपका क्या होता है, L plus N by two minus C F upon F into H. What is L? Lower limit of median class. N मतलब total number of frequency, C F मतलब cumulative frequency of preceding median class, F होता है हमारा frequency of median class, H होता है हमारा क्लास साइज। बट यहाँ पर आपको मीडियन कितना गिवन है, मीडियन आपको गिवन है फिफ्टी। तो अगर हम इंटरवल में देखें तो फिफ्टी हमारा कहाँ पर है, फोर्टी से फिफ्टी और फिफ्टी से सिक्सटी है। फोर्टी से फिफ्टी का मतलब होता है कि फोर्टी और फिफ्टी के बीच में लाई करना और फिफ्टी इंक्लूड नहीं होना। बट फिफ्टी से सिक्सटी का मतलब होता है कि फिफ्टी इंक्लूड होगा। तो मतलब मीडियन अगर आपका फिफ्टी है तो हमारा मीडियन क्लास क्या होगी, ये वाली होगी, ना कि ऊपर वाली होगी। तो ये हमने कैलकुलेट कर लिया मीडियन क्लास। अब मीडियन क्लास अगर आपको पता चल गया तो हम इन सारे पैरामीटर को इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से रखोगे तो लोअर लिमिट आपकी क्या बनेगी, फिफ्टी बनेगी। एन बाई टू अगर हम निकालें तो टोटल फ्रिक्वेंसी कितनी है, नाइन्टी। तो नाइन्टी को टू से डिवाइड करो कितना आ गया, forty five. Cumulative frequency of preceding class कितना है, फोर्टी प्लस पी। अगर हम फ्रिक्वेंसी की बात करें तो फ्रिक्वेंसी आपकी दे रखी है ट्वेंटी, और क्लास साइज अगर देखें तो टेन का क्लास साइज है, because sixty minus fifty, H हमारा कितना आ गया, टेन आ गया। अब इन सारी वैल्यू का यहाँ पर पुटअप करेंगे और मीडियन की हेल्प से पी और क्यू के टर्म में एक रिलेशन फाइंड आउट करेंगे। तो वन बाय वन इस वैल्यू को पुटअप करते हैं तो मीडियन आपको दे रखा है फिफ्टी, एल आपका निकला fifty plus N by two आपका कितना है forty five minus of C F आपका कितना है फोर्टी प्लस पी, फ्रिक्वेंसी आपको गिवन है ट्वेंटी इंटू एच। फिफ्टी से फिफ्टी कैंसिल और तो यहाँ पर आपका बन गया zero, forty five minus forty minus of P upon twenty into H. H आपको कितना गिवन है जीरो टेन, तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट, टू यहाँ डिवाइड वहाँ जाके मल्टीप्लाई, तो टू इंटू जीरो जीरो, तो zero is equal to five minus of P, तो पी आपका कितना निकल गया, फाइव निकल गया। अगर पी की वैल्यू निकल गई तो यहाँ पर हम फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन क्यू की वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप लिखोगे five plus Q is equal to twelve, तो क्यू आपका कितना निकल गया, सेवन निकल गया। अब पी भी आपको पता चल गया, क्यू भी आपको पता चल गया। तो यहाँ पर हम दोबारा उस टेबल को देखेंगे। तो अगर हम यहाँ पर टेबल को ध्यान से देखें, because अब आपको मोड फाइंड आउट करना है। अब पी आपका निकल गया फाइव और क्यू आपका निकल गया सेवन। अब यहाँ पर आपको निकालना है मोड। मोड होता है कि हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी, और अगर हम यहाँ पर हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी देखें तो हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी हमारी ट्वेंटी फाइव वाली, तो मतलब ये हमारी क्या कहलाएगी, मॉडल क्लास कहलाएगी। आपको पता है कि मोड का फॉर्मूला क्या होता है, mode is equal to L plus F one minus F zero twice of F one minus F zero minus of F two multiply by H. यहाँ पर हम वैल्यू पुटअप करेंगे, कितनी होगी आपकी forty plus frequency of modal class कितना होगा आपका twenty five minus frequency of preceding modal class कितना होगा fifteen upon two into twenty five आपका बन गया fifty minus fifteen minus of twenty और इंटू क्लास साइज कितना आपका टेन। तो यहाँ पर आपने कैलकुलेट किया तो फोर्टी प्लस यहाँ पर आपका बन गया ten upon thirty five fifteen into ten.
फाइव थ्री जा टू जा, तो ये आपका बन गया forty plus twenty by three, तो सिक्स पॉइंट सिक्स, तो मतलब forty six point six six आपका क्या निकल गया, मोड निकल गया। तो ये हो गया हमारे इस क्वेश्चन का सोल्यूशन।